हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है हमारे एक फिर न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज एक Jio Airfiber का कनेक्शन इंस्टॉल करने के लिए हम आए हुए हैं। तो आपको दिखाते हैं कि पहले से कौन सा कनेक्शन लगा हुआ था, क्या प्रॉब्लम आ रहा था, अभी Jio Airfiber का सर्विस देने के लिए आए हुए हैं। तो फ्रेंड्स, पहले तो जो जो कनेक्शन लगा है आप लोगों का, तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि पहले एक आउटडोर यूनिट आता था ये वाला, फिर सेकेंड हमारा आया आउटडोर यूनिट ये वाला, फिर थर्ड में हमारा आउटडोर यूनिट आया ये वाला, फोर्थ में हमारा आउटडोर यूनिट आया ये वाला, अब आ गया है एक नया आउटडोर आउटडोर यूनिट। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो पहले आपको दिखाते हैं कि पहले से कौन सा कनेक्शन लगा हुआ था और आपको अगल बगल का पहले लोकेशन दिखाते हैं। तो चलिए पहले लोकेशन दिखाते हैं आपको अगल बगल का। तो ये देख रहे हैं हमारा अगल बगल का ये लोकेशन है, नीचे में पार्क है। यहाँ देख रहे होंगे यहाँ दो नेटवर्क लगा हुआ है हमारा टावर। और ये हम छत से अगर हम इधर जाते हैं तो इधर भी हमारा दो तीन टावर लगा हुआ है, तो देख रहे होंगे। तो अभी हम आए हुए हैं तो देख रहे हैं यहाँ पे एक अंटीना लगा हुआ है पहले से इंटरनेट का। ये हमारा वोडाफोन का है, शायद कस्टमर बोल रहे हैं कि ये वोडाफोन का है। तो इसे हम रिप्लेस करके Jio Airfiber का जो कनेक्शन है वो देने के लिए आए हुए हैं। तो दिखाते हैं दोनों का क्या डिफरेंस है, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी। तो ये भी हमारा वायरलेस कनेक्शन ही है, देख रहे हैं सेम प्रोसेस है। हमारा कैट सिक्स वायर यहाँ से आया हुआ है, देख रहे हैं वोडाफोन वाला भी वही सर्विस है, कैट सिक्स वायर आके यहाँ से हमारा नीचे गया हुआ है। तो और यही जो देख रहे हैं आप सीट वाला जो देख रहे हैं, यही वो बिल्डिंग है जहाँ पे हम लोग कनेक्शन अभी दे रहे हैं। और यहाँ पे देख रहे होंगे तो यहाँ नीचे हमारा आउटडोर यूनिट लगा हुआ है, जहाँ पे देख रहे हैं वहाँ पे आउटडोर यूनिट है, सारा मेरा राउटर वाउटर रखा हुआ है। तो अभी आपको हम वहाँ दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम नीचे उतरते हैं और आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको सीढ़ी भी देख लीजिए, बहुत ही खतरनाक सीढ़ी है। तो सबसे पहले हम मोबाइल रख के उतरते हैं और आपको दिखाते हैं। तो इस बॉक्स में हमें मिल जाती है एक ODU Modem, और ये हमारा माउंटिंग किट है, और ये हमारा एक केबल ग्लैंड है। तो चलिए इसे जानते हैं हम लोग इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो हमारा नेटवर्क कौन सा डायरेक्शन पे आ रहा है, तो जिस डायरेक्शन पे हमारा नेटवर्क आ रहा होगा उसी डायरेक्शन पे हम लोग अपना ऑडियो को इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए पहले अब देख लिए हम लोग इंस्टॉल किस दिशा में करना है, कौन सा डायरेक्शन पे करना है। अब हम लोग इसे इंस्टॉल करते हैं। इस डायरेक्शन पे हमारा ग्रीन सिग्नल शो करेगा, उसी डायरेक्शन पे हमारा ओडीसीपी का फेस रहेगा। तो ये हमारा माउंटिंग ब्रैकेट हो गया। तो इसको इंस्टॉल करने से पहले हम लोग दो मार्क करके सिक्स एम एम दो ड्रिल करेंगे। ड्रिल करने के बाद इसे हम लोग इंस्टॉल करेंगे।
तो हमें ऑडियो के बैक साइड चार होल देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें सिक्स एम एम दस नंबर बोल्ट लगाएँगे अच्छी तरह से और इसे अच्छी तरह टाइट कर कर वॉल पे माउंट करेंगे। तो चलिए इसे वॉल पे पहले माउंट करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं आगे। तो ये हमारा चार जो बोल्ट था वो हमारा अच्छी तरह से लग चुका है। अब इसे हम दो देख रहे साइड पे हमारा दस नंबर बोल्ट है, वो दस नंबर बोल्ट को हम लोग दोनों तरफ से लगा देंगे। लगाने के बाद इसे अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद करने के बाद कैट सिक्स वायर को फ्लेक्सिबल में डालकर केबल ग्लैंड को अच्छी तरह से लगाकर हम लोग अपना ऑडियो प्लेसमेंट का जो इंस्टॉलेशन है उसे कंप्लीट करते हैं।
तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ से मैंने तीन कनेक्शन दिया हूँ एक साथ। तो देख रहे हैं, यहाँ हमारा स्प्लिटर लग गया है और एक ही से हम लोग तीन कनेक्शन को प्रोवाइड किए हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा टीवी का इंटरफेस हो गया। तो बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि पहले हमें 4K वीडियो प्ले करके दिखाई। तो सबसे पहले आपको हम एक 4K हाई क्वालिटी का वीडियो यूट्यूब पे प्ले करके दिखाते हैं कि इसकी स्पीड क्या है, लैग कितना कर रहा है वीडियो। तो सबसे पहले हम 4K वीडियो एक सर्च मारते हैं और आपको प्ले करके दिखाते हैं। तो हम पहले सर्च करते हैं 4K वीडियो और आपको प्ले करते हैं। तो ये हमारा सर्च हो रहा है 4K वीडियो. तो यह हमारा देखिए आ गया 4K वीडियो। अब इसे हम प्ले करते हैं। पहले 1080 पे इसको प्ले करते हैं, उसके बाद हम इसको 4K पे प्ले करेंगे। पहले हम एचडी में इसे प्ले करते हैं। तो पहले स्कीप करते हैं ऐड को। तो देख रहे हैं ये हमारा 4K वीडियो स्टार्ट हो गया है। तो ये देखते हैं पहले कितने पे सेट है। तो इसको हम लोग हाई करके देखते हैं, लो करके देखते हैं कि इसमें क्या क्वालिटी मिल रहा है, कितना वीडियो को फॉरवर्ड करने पे कितना टाइम लग रहा है। तो देख लेते हैं पहले, क्योंकि हाई क्वालिटी का वीडियो चलाने के लिए नेट अच्छा चाहिए, नहीं तो फिर बफरिंग करने लगता है। तो यहाँ देख रहे हैं ट्वेंटी, अभी हम टेन एट्टी पे प्ले कर रहे हैं। टेन एट्टी पे देख रहे हैं काफ़ी स्मूथ चल रहा है वीडियो। ये हमारा टेन एट्टी का है। उसके बाद हम इसको फॉरवर्ड किए हैं, उसके बाद देखते हैं, देख रहे हैं तुरंत एक सेकेंड का भी आपको बफरिंग नहीं देखने को मिला। तुरंत देखिए ये हमारा है। उसके बाद हम इसका क्वालिटी को और बढ़ाते हैं। तो देख रहे हैं 2160 पे अभी हम किए हैं इसे। 2160 पे करने के बाद देख रहे हैं ये हमारा इसका क्वालिटी ये रहा। तो कहीं भी लैग नहीं कर रहा है। इसे भी हम फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेते हैं कि कितना लैग करता है, कितना टाइम लगता है इसे फॉरवर्ड होने में।
तो ये हमारा है Jio Airfiber का प्लान। अब बहुत सारे लोगों का airfiber में रेड ब्लिंकिंग कर रहा है तो उसके लिए भी ओडीसीपी हमारा चेंज हो रहा है, तो उन लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों का भी ओडीसीपी चेंज करके रिप्लेस करके अपडेट वाला लगा दिया जाएगा सारे लोगों का, जिनका भी कनेक्शन ऑलरेडी पहले से चल रहा है कुछ प्रॉब्लम आने के बाद। तो यहाँ पे हमारा ये जियो का पूरा ओटीटी शो करता है, जियो टीवी प्लस पे हमारा सारा चैनल्स आ जाता है। तो न्यूज, म्यूजिक, स्पोर्ट्स, इंटरटेनमेंट, ये सारा कैटेगरीज वाइज चैनल आता है। ये हमारा न्यूज का चैनल हो गया सारा, जिसमें हमें न्यूज का सारा चैनल देखने को मिल जाता है। फिर म्यूजिक का सारा चैनल्स है, स्पोर्ट्स का सारा चैनल्स है। इस टाइप से कैटेगरी वाइज से यह हमारा सारा चैनल दिया हुआ है। एक दो चैनल जो होगा इंग्लिश का एक दो चार चैनल है मिसिंग है, बाकी ऑल टोटल चैनल इसमें आपको मिल जाता है, जो कि आपका 200 का प्लान है। इंटरनेट का और टीवी का मिला के आपका 599 का प्लान है, जो कि टैक्स लेकर सात सौ छः रुपये आपको लगती है। तो देख रहे हैं यहाँ पे सारा चैनल्स आपको मिल जाएगा। एक एक करके मैं सबको आपको खोल के स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ कि हमें किसमें कितना चैनल्स देखने को मिलता है। तो ये हमारा चैनल लिस्ट हो गया। बाकी अगर आप चैनल लिस्ट पूरा जानना चाहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन पे आपका लिंक डाल देंगे, आप वहाँ से भी पूरा चैनल का लिस्ट आप देख सकते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं, पहले हम स्पीड टेस्ट भी इसका करके देख लेते हैं कि क्या स्पीड टेस्ट हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ हमारा स्पीड टेस्ट स्टार्ट हो गया है, जो कि जियो का सेटअप बॉक्स में ऑलरेडी दिया हुआ रहता है, एक एप्लीकेशन है नेट वेलोसिटी, उससे हम आपका स्पीड टेस्ट करके दिखाते हैं। तो लेटेंसी देख रहे हैं ट्वेंटी नाइन की मिल रही है। और यहाँ हमारा अगर डाउनलोडिंग की बात करें तो यहाँ हमारा डाउनलोडिंग छब्बीस एम बी पी एस, सत्ताईस एम बी पी एस के आसपास आ रहा है। और अपलोडिंग का भी हमारा लोडिंग हो रहा है, तो देख रहे हैं अपलोडिंग हमारा सत्रह अठारह के करीब जा रहा है। तो ये तो यहाँ पे देख रहे हैं, अब हम मोबाइल पे भी हम स्पीड टेस्ट करके देख लेते हैं। टीवी पे तो मैंने देख दिया, अब मोबाइल पे भी हम एक एप्लीकेशन है नेट वेलोसिटी, उस पर हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ भी हमें लमसम सेम स्पीड देखने को मिल रही है। अभी राउटर ये अपग्रेड होगा तो ये हमारा स्पीड थोड़ी बढ़ेगी।
तो देख रहे हैं ये हमारा सेकंड कनेक्शन है उसी स्प्लिटर से। तो अब आपको थर्ड कनेक्शन भी दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा रहा तीसरा कनेक्शन का जो सेटअप बॉक्स लगा है। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आप लोग सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले। आप लोग के लिए जल्दी एक खुशखबरी आने वाली है, jio fiber सारे जगह पे लगने वाली है। वह कौन सा डेट है वो मैं क्लियर कर दूंगा कुछ दिनों में आप लोगों को। तो चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।